Hello friends, welcome to my YouTube channel Simar cooking studio. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी नए ट्रिक से बनने वाले आलू प्याज के बहुत ही बेहतरीन पकौड़े। आइए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर आलू और प्याज। प्याज और आलू को हम ऐसे स्लाइसेस और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। पीसेस में कट करने के बाद अब हम लेंगे एक बाउल। बाउल में ऐड करेंगे आलू और प्याज के छोटे छोटे पीसेस कट किए हुए। अब हम ऐड करेंगे एक कप बेसन। बेसन ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। हरा धनिया ऐड करने के बाद हम हम ऐड करेंगे मसाले, नमक, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर, काली मिर्च और स्वाद अनुसार हल्दी ऐड करेंगे और इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और अच्छे से इसका मिक्सचर रेडी करेंगे। मिक्सचर रेडी करने के बाद अब हम गैस पर पैन रखेंगे, ऑयल गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें ऐड करेंगे छोटे छोटे पीसेस में ऐसे आलू और प्याज के मिक्सचर के पकौड़े। अब हम इसे लो टू मीडियम ऑयल में दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से फ्राई करेंगे। देखिए इन पर कितना अच्छा कलर आया है। आलू और प्याज के पकौड़े फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे स्टेन करके किचन पेपर टॉवल पर निकाल लेंगे। इसी तरह से हम मिक्सचर के सभी पकौड़े बनाकर रेडी कर लेंगे। रेडी हैं हमारे आलू प्याज के पकौड़े। अब हम फ्राई करेंगे कुछ कड़ी लीव्स और हरी मिर्च। ऐसे हम स्टेन, स्टेनर की हेल्प से इन्हें फ्राई कर लेंगे और इन्हें ऊपर से गार्निश करेंगे कड़ी लीव से, क्योंकि कई लोगों को पकौड़ों के साथ हरी मिर्च खाने का बहुत मज़ा आता है, इसलिए हम कड़ी लीव्स और ग्रीन चिली से, हरी मिर्च से पकौड़ों को गार्निश करेंगे। रेडी हैं हमारे पकौड़े आलू और प्याज के। इसे मैंने गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व किया है। आप भी इन बारिश के मौसम में इंजॉय कीजिए आलू और प्याज के झटपट से बनने वाले पकौड़े। आज की रेसिपी अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को, रेसिपी को शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।